हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का मेरे YouTube channel Tarun sir पे। तो गाइज़, इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे JavaScript में while loop के बारे में। बिल्कुल Beginners के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, तो बहुत ही ईजी एग्जांपल लेने वाला हूँ। गाइज़, जैसे हमने फॉर लूप देखा था, फॉर लूप का सिंपल सा यूज़ था कि स्टेटमेंट्स को रिपीट करना है, सेम वही काम while loop का है। अब आपको आप कहेंगे कि सर फिर फॉर एंड while क्यों? तो बेसिकली इनमें जो डिफरेंस है वो थोड़ा सा सिंटैक्स का डिफरेंस रहता है। कुछ लोगों को शुरू में फाइल while ईजी लगता है, कुछ लोगों को फॉर ईजी लगता है, एंड ये डेफिनेटली पर्सपेक्टिव पर डिपेंड है, देखने के नज़रिए के नज़रिए पर डिपेंड है। While या फॉर, हार्ड या ईजी, ऐसा कुछ भी नहीं है इनमें, सब सेम ही लेवल के हैं। And let's see. In JavaScript, a while loop is a looping statement that allows you to repeatedly execute a block of code as long as a specified condition evaluates to true. While भी हमारे पास एक Looping स्टेटमेंट है जिसका काम है ब्लॉक ऑफ कोड को बार बार रिपीट करना जब तक कि एक दी गई कंडीशन ट्रू रहती है। सेम फॉर का भी यही काम था। It execute a block of code as long as specified condition evaluates to true. ये ब्लॉक ऑफ कोड को तब तक रिपीट करता है, एग्जीक्यूट करता है जब तक कि दी गई कंडीशन हमारी ट्रू रहेगी। The loop will continue to run until the condition become false, यानी जब तक कंडीशन फॉल्स नहीं हो जाती है तब तक हमारा लूप अपने स्टेटमेंट्स को, अपने कोड ब्लॉक को बार बार एग्जीक्यूट करता रहता है। अब इसके सिंटैक्स की हम बात करें तो फॉर लूप में भी इनिशियलाइजेशन था, यहाँ पे भी इनिशियलाइजेशन है। फॉर के अंदर जो हम इनिशियलाइज कर रहे थे वो हम फॉर कीवर्ड के बाद ब्रैकेट लगा के पैरेंथेसिस में इनिशियलाइजेशन लिखते थे, जबकि यहाँ पे इनिशियलाइजेशन लूप से पहले लिख दे रहे हैं। Then while और पैरेंथेसिस लगा के उसमें कंडीशन, सेमीकॉलन नहीं आएगा यहाँ पे, जबकि फॉर लूप में कंडीशन के बाद भी हम सेमीकॉलन लगा रहे थे। Then करली ब्रैकेट्स के अंदर हम वो कोड लिख देंगे जो हमें एग्जीक्यूट करना है, और हमारा इटरेशन या अपडेट या इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट स्टेटमेंट आ जाएगा लूप की बॉडी के अंदर। नाउ ये काम कैसे करेगा देखिए, इसकी अगर वर्किंग की हम लोग बात करें तो बहुत सिंपल सा है। सबसे पहले इनिशियलाइजेशन परफॉर्म होगा, इनिशियलाइजेशन एक बार ही होता है, उसके बाद कंडीशन चेक होएगी। अगर कंडीशन सही है तो जो कोड हमने बॉडी में लिखा है वो एग्जीक्यूट होगा, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट होगा, और वापस कंट्रोल कहाँ चला जाएगा, while की कंडीशन पे। फिर से कंडीशन चेक होएगी, अगर ट्रू है, अगर कंडीशन सही है तो फिर से अंदर आएगा, स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होएंगे, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट होगा, फिर वापस कहाँ चला जाएगा, while की कंडीशन पे। तो ये काम कब तक रिपीट होएगा, जब तक कंडीशन फॉल्स नहीं हो जाती। जैसे ही कंडीशन फॉल्स हुई, कंट्रोल कहाँ जाएगा, लूप की बॉडी के बाहर आ जाएगा, यानी जो भी लूप की बॉडी के बाहर हमने लिखा है वो स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाएगा। लूप की बॉडी किसको बोल रहे हैं, जो करली ब्रैकेट के अंदर हम स्टेटमेंट लिख रहे हैं, बेसिकली ये हमारी लूप की बॉडी कहलाती है। अच्छा, कई बार ऐसा भी हो सकता है कि ये करली ब्रैकेट ना लगे हुए हों, तो उसका मतलब होता है जो फर्स्ट स्टेटमेंट इस while के जस्ट बाद में लिखा है वो इस while से कंट्रोल्ड है।
ओके, जैसे बेसिकली हम लोग एक प्रोग्राम बनाते हैं जिसमें हमें एक से पाँच तक की काउंटिंग जो है वो प्रिंट करनी है, लेकिन हम इसको while loop से बनाएंगे ना। तो guys let's do it. Okay, ये पहले से खुली हुई फाइल्स मैं क्लोज कर देता हूँ एंड यहाँ मैंने जेएस फोल्डर पे एक न्यू फाइल ऐड करी और इसे नाम दे दिया while loop in js dot H T M L. Guys ये सोर्स कोड और पीडीएफ वगैरह सब आप मेरे गिटहब से डाउनलोड कर सकते हैं। गिटहब रिपोजिटरी का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने डाला हुआ है। So guys H T M L and title में हमने लिख दिया this is while loop in J S and script tag लगाया। हमें क्या करना है, एक से पाँच तक की काउंटिंग प्रिंट करानी है। ओके, सो हमने एक आई वेरिएबल बनाया, आई को हमने इनिशियलाइज कर दिया वन से। अब ऐसा जरूरी नहीं कि आप हर बार सेमीकॉलन लगाओ, हमें पता है JavaScript में हम बिना सेमीकॉलन के भी काम कर सकते हैं। While की कंडीशन हमने लगाई i less than equal to five, as long as ये कंडीशन ट्रू रहती है मैं कंसोल के अंदर प्रिंट करवाता जा रहा हूँ आई की वैल्यू को एंड I को हम एक से बढ़ाते जा रहे हैं आई प्लस प्लस करके। ओके गाइज, तो इसको ड्राई रन करके हम समझ लेते हैं पहले। Let's see guys, तो ये काम कैसे कर रहा है। देखिए सबसे पहले आई की वैल्यू क्या हो जाएगी गाइज, वन, तो आई की वैल्यू हो गई हमारी वन। इसके बाद कहाँ आएगा, ये कंडीशन पे, कंडीशन चेक हुआ i less than equal to five है क्या, ये कंडीशन ट्रू है, बिल्कुल ट्रू है। तो अंदर आएगा कंसोल डॉट लॉग आई, यानी आई की वैल्यू प्रिंट होएगी तो कंसोल में क्या प्रिंट हो जाएगा हमारा वन। फिर आई प्लस प्लस होगा तो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी गाइज, टू। अब ये लास्ट स्टेटमेंट था बॉडी में कहाँ जाएगा वापस यहाँ से इस कंडीशन पे। अब ये देखिए i less than equal to five की कंडीशन ट्रू है, बिल्कुल है। लूप के अंदर आएगा फिर से कंसोल डॉट लॉग, इससे क्या होएगा कंसोल में प्रिंट हो जाएगी आई की वैल्यू। आई की वैल्यू कितनी है गाइस अपने पास दो, तो दो प्रिंट हो गया। Then आई प्लस प्लस पे जाएगा, आई की वैल्यू बढ़ के हो गई तीन। यहाँ से कंडीशन पे क्या i less than equal to five है क्या, ट्रू है कंडीशन। फिर से लूप में आ गया, तीन प्रिंट कर दिया। फिर आई प्लस प्लस हुआ, आई की वैल्यू हो गई गाइस चार। कंडीशन चेक हुआ i less than equal to five है क्या, ट्रू है कंडीशन। लूप के अंदर आ जाएगा, आई की वैल्यू प्रिंट कर देगा चार। Then आई प्लस प्लस हुआ तो आई की वैल्यू कितनी होगी गाइस पाँच। बच्चों वापस ऊपर गया, चेक किया i less than equal to पाँच है क्या, ट्रू है कंडीशन, इस बार प्रिंट कर दिया five. Then I plus plus I की वैल्यू गाइस कितनी हो गई छः। अब बहुत सारे लोग कह रहे हैं सर छः कैसे होगी, अरे भाई जब पाँच को प्रिंट करा है उसके बाद इंक्रीमेंट हुआ है तो छः तो वैल्यू तो होगी आई की। अब वापस जाके कंडीशन चेक होगी यहाँ पे i less than equal to five है क्या, ये कंडीशन फॉल्स हो गई, तो क्या छः अभी प्रिंट होगा, नहीं प्रिंट होगा आउटपुट के अंदर। Let's see guys, इसको अपन रन करवा के देखते हैं। ओके, तो ये मैं जो अनोटेट किया है मैंने लिखा है स्क्रीन पे, पड़ा रहने देता हूँ एंड ओपन इन ब्राउज़र करते हैं। कंट्रोल शिफ्ट आई किया हमने, कंसोल खोला and this is our output one two three four five. यही मैंने बताया था, सिक्स नहीं आया क्योंकि सिक्स पे कंडीशन फॉल्स हो गई थी। ये एनोटेशन जो है हमारा हटा देते हैं। Okay, so this is gone. अभी हम लोग चलते हैं वापस हमारे सबलाइम में। ओके, अभी हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक प्रोग्राम बनाएंगे, एक स्क्रिप्ट लिखेंगे जो कि बेसिकली क्या करेगा, ऑड नंबर्स जो है वो प्रिंट करेगा वन से लेके ट्वेंटी तक के। सो, हमने एक न्यू फाइल बनाई, इसको सेव किया, print odd one to twenty dot H T M L. Now हमने एच टी एम एल स्टफ बना दिया, print odd using while loop लिखा हमने एंड यहाँ पे स्क्रिप्ट टैग, और यहाँ हमने क्या करा, एक लेट आई वेरिएबल डिक्लेयर किया। देखिए फर्स्ट ऑड नंबर क्या होता है, वन होता है, वन से ट्वेंटी तक ना, तो आई को इनिशियलाइज कर दिया हमने वन से। नाउ हमने कंडीशन लगाया I less than equal to twenty तक में लास्ट ऑड नंबर क्या है, नाइनटीन, तो हमने लिख दिया I less than equal to nineteen. Now हमने कंसोल में प्रिंट करा दिया आई की वैल्यू को। ओ सॉरी, गलती से स्लैश लग गया ये, पार्डन मी। आई को प्रिंट कराया हमने, और आई को हम कितने से बढ़ा दें, वन के बाद नेक्स्ट ऑड नंबर कहाँ आएगा, थ्री आएगा, यानी आई में कितने का इंक्रीमेंट लग रहा है, दो का, तो हमने इसको दो से बढ़ा दिया। लेट्स ड्राई रन फर्स्ट. देखिए सबसे पहले हमारी स्क्रिप्ट में आएगा आई वेरिएबल क्रिएट हुआ, आई की वैल्यू सेट हो गई वन। थोड़ा सा ऊपर से लिखना चालू करता हूँ, ये जगह कम पड़ जाएगी। ओके, सो यहीं से चालू करते हैं। सो देखिए आई की वैल्यू क्या हो गई गाइस हमारे पास वन इस स्टेटमेंट से। नाउ कंडीशन चेक हुआ, I less than equal to nineteen है क्या, ट्रू है, लूप के अंदर आ गया, आई की वैल्यू प्रिंट करा दी one. Then I equal to I plus two, I की वैल्यू कितने से बढ़ गई, दो से, तो आई की प्रीवियस वैल्यू क्या थी, वन, वन प्लस टू कितना हो गया हमारे पास, थ्री। नाउ वापस यहाँ से कहाँ जाएगा, इस कंडीशन पे। कंडीशन चेक हुआ, I less than equal to nineteen है क्या, ट्रू है, लूप के अंदर आएगा, आई की वैल्यू प्रिंट करा देगा, कितना प्रिंट हो गया, थ्री। फिर I equal to I plus two, I की वैल्यू कितनी हो गई, फाइव। नाउ कंडीशन पे क्या I less than equal to nineteen है क्या, ट्रू है, लूप के अंदर आएगा, आई की वैल्यू प्रिंट करा देगा, दैट इज फाइव।
फिर i equal to i plus two, i की वैल्यू हो जाएगी सेवन, कंडीशन ट्रू है, सेवन प्रिंट करेगा। फिर आई की वैल्यू नाइन पर भी कंडीशन ट्रू है, नाइन प्रिंट करेगा। फिर आई की वैल्यू दो से बढ़ेगी इलेवन, कंडीशन ट्रू है अभी भी, शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ, कंडीशन ट्रू है, ट्रू है, इलेवन। देन आई की वैल्यू थर्टीन, कंडीशन ट्रू है, थर्टीन प्रिंट करेगा। आई की वैल्यू नाइन फिफ्टीन, कंडीशन ट्रू है, फिफ्टीन प्रिंट कर दिया। आई की वैल्यू सेवनटीन, कंडीशन ट्रू है, सेवनटीन प्रिंट कर देगा। आई की वैल्यू नाइनटीन होगी, कंडीशन ट्रू है, नाइनटीन प्रिंट कर देगा। देन आई की वैल्यू होगी ट्वेंटी वन, कंडीशन फॉल्स हो गई, लूप हमारा खत्म हो जाएगा। तो वन से लेके नाइनटीन तक की काउंटिंग जो है वो प्रिंट हो जाएगी हमारे सामने। Let's run this guys. So right click किया मैंने, open in browser, control shift I, ये देखिए one three five seven nine eleven thirteen fifteen seventeen nineteen, okay twenty one पे फॉल्स हुई, नहीं चला। तो गाइज ये था हमारे पास while loop. कोई भी डाउट अगर आपको रह जाता है while loop में, कुछ समझ नहीं आया तो इस वीडियो पर कमेंट कीजिए, मैं आपके डाउट को दूर करने की कोशिश करूंगा गाइज। अगर गाइज आपको वीडियो अच्छा लगा, आपको while loop का कॉन्सेप्ट समझ आया, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो पर कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें, सुपर थैंक्स भेजना चाहें तो सुपर थैंक्स भेजें और अपने दोस्तों के साथ वीडियोस को शेयर जरूर करें ताकि वो लोग भी प्रोग्रामिंग सीख सकें। Thanks for watching this video guys, thanks a lot.